नमस्कार, capital TV का प्राइम टाइम शो देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। आज लोकसभा में Rahul Gandhi ने सारी हदें पार कर दी, संसद की गरिमा को तार-तार कर दिया, एक ऐसा विवादित बयान दे दिया जो करोड़ों हिंदुओं की भावनाओं को आहत करने वाला है। दरअसल Rahul Gandhi ने आज संसद में कहा कि जो लोग खुद को हिंदू कहते हैं वो केवल हिंसा, नफरत और झूठ के बारे में बात करते हैं। Rahul Gandhi ने कहा कि BJP और आरएसएस हिंदू नहीं है, PM Modi हिंदू नहीं है। Rahul Gandhi ने अपनी स्पीच के दौरान बोलते हुए भगवान शंकर की तस्वीर लहराई। इस दौरान स्पीकर ने उन्हें नियम पुस्तिका भी दिखाई, पर Rahul Gandhi को नियमों की कहां समझ। स्पीकर के तरफ से बार-बार रोके जाने के बाद भी Rahul Gandhi ने कई चित्र दिखाए, कई बार भगवान शिव, गुरु नानक, ईसा मसीह की तस्वीरें लहराई और हिंदुओं को हिंसा करने वाला बता दिया। Rahul Gandhi के बयान पर PM Modi आग बबूला हो उठे, फौरन अपने सीट से उठे और कहा कि पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना एक गंभीर विषय है। अमित शाह ने भी Rahul Gandhi को जमकर फटकारा। अमित शाह Rahul Gandhi से माफी की मांग करते नजर आए। तो संसद में कैसे आज हिंदू धर्म पर छिड़ा महासंग्राम, आज इसी पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief DrManishKumar। Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
Rahul Gandhi संसद के बाहर कहते हैं कि BJP हिंदू धर्म की सिर्फ राजनीति करती है, PM Modi हिंदू है, पता नहीं हिंदू को लेकर क्या-क्या बयान देते हैं, और इसके उलट आज कह रहे हैं कि BJP हिंदू धर्म की पार्टी नहीं है। क्या हो गया, क्यों इतना ज्यादा कंफ्यूजन?
देखिए, वो पहली बार नेता प्रतिपक्ष,
जी,
कई बार उनको लॉन्च किया गया, हर बार जो लॉन्चिंग जो फेल हुई, आज अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि फिर से लॉन्चिंग इनकी फेल हो गई। उनके पास मौका था एक मैच्योर्ड, सेंसिबल, एजुकेटेड लीडर के रूप में अपने आप को पेश करने का, लेकिन ये कॉमेडी कर बैठे। He could not make an impression. हाँ, एक वर्ग है जो गाली गलौज को ही राजनीति समझता है, उसमें बड़ा उनको मार्क्स मिल गया, क्या देखिए क्या छा गए, है ना। तो छाते तो बहुत सारे लोग हैं, भाषण देने में, इधर उधर की बातें करने में, वो मजमा लगाने वाले डमरू के साथ जो है कचहरी के बाहर वो जो लोग तमाशा दिखाते हैं वो भी बड़ा अच्छा भाषण देते हैं, लेकिन Leader Of Opposition के भाषण में कुछ सार होना चाहिए था, कुछ उसमें मटेरियल सब्सटेंस भी होना चाहिए था। तो ये सब्सटेंस रहित था। क्यों था? क्योंकि वो दो चीज साबित करना चाह रहे थे। उनके भाषण का सिर्फ दो एजेंडा था कि एक ये कि मैं किसी से डरता नहीं, और दूसरा कि हमने हिंदुत्व को हरा दिया। This was the two motives, that's it. और इसलिए उस अवधेश प्रसाद को जो है बगल में बिठा के रखे हुए थे, जो अयोध्या से हरा के आया है। क्यों अयोध्या के बारे में स्पेशल चर्चा की गई? वो ये संदेश देना चाह रहे थे कि देखो तुमने राम मंदिर बना दिया, हमने हरा दिया, तुमने शिलान्यास किया, तुमने सब कुछ किया, हमने हरा दिया।
हम्म।
राम में दम नहीं है, राम तुमको मदद नहीं कर पाए, ये मैसेज है। और जिसको तुमने, जो तुमको हरा करके आया है, उसको हम आगे डिप्टी बनवाएंगे, स्पीकर बनवाएंगे, ये इस तरह की। तो ये विपक्ष का क्लियर कट मोटिव है, इसलिए बगल में मैं उसको तो बैठने का कोई अधिकार नहीं, तो पीछे टेक्निकली उसका सीट पीछे होना चाहिए, पहली बार आया है।
तभी अपने बगल में लेकर बैठे थे।
तो आप ये समझिए कि किस तरीके से, और ये जो बीच में बोल दिया गया कि जो अपने आप को हिंदू कहते हैं, मैं वर्बेटम बता रहा हूं, जो उन्होंने जो शब्दावली का इस्तेमाल किया कि जो लोग अपने आप को हिंदूवादी कहते हैं, हिंदू कहते हैं, वो हिंदू नहीं, वो तो हिंसक हैं, झूठे हैं। मतलब हिंदू हिंसक भी है, झूठा भी है और मिथ्यावाची भी है और डराने वाला भी है।
हम्म, डराने वाला भी है वो कह रहे हैं। हम्म।
तो ये कोई नई बात नहीं है। Rahul Gandhi के मुंह से ये पहली बार कोई बात नहीं निकली है। अभी एक आपको सारी बात बताऊंगा, लेकिन एक ट्रिक बताऊंगा अभी।
लेकिन जो आज वो तस्वीरें दिखा रहे थे वो सब तो
मैं आ रहा हूं उस पे, मैं उस पे आ रहा हूं और एक बहुत ही कायदे की बात बताऊंगा। तो ये जो है, जो अपना इन्होंने जो भाषण दिया, तो मो, मो, मोटिव इनका ये दो वो पूरा किया इन्होंने कि हम ही मैन है, ताकि रील्स बने, है ना, आ गया आ गया, टाइगर is back, है ना, शेर आया शेर आया, तो वो उनका मकसद था। अब एक बात मैं आपको बता रहा हूं, दो दिन के अंदर इनका आधा भाषण वो आउट ऑफ रिकॉर्ड चला जाएगा, उसको निकाल के फेंक दिया जाएगा बाहर। क्यों?
जी, अमित शाह ने बा-, मांग भी की है।
क्यों? क्योंकि आपने झूठ की झड़ी लगा दी, एक के बाद एक झूठ, एक के बाद एक झूठ आप बोलते चले गए, आपने कोई मर्यादा नहीं रखी। संविधान लेकर के चलने से होता है, संविधान का पालन नहीं करोगे। वो रूल बुक दिखा रहे हैं स्पीकर साहब और ये कह रहे हैं कि कोई भी तस्वीर दिखाना वर्जित है, लेकिन आप, आपने सारी तस्वीरें दिखाई। ये बात और है कि जो कैमरा चला रहा था, जो स्विच पे बैठा हुआ था, वो उसको पब्लिश नहीं होने दिया, अदरवाइज आपने तो सारी गंदगी आज कर दी। अब अग्निवीर का मसला उठाया आपने, क्या कहा कि भाई ये जो है मजदूर हैं, यूज करो, इस्तेमाल करो और मरने दो, उस, उस तरह के मजदूर आपने इकट्ठा किया है। फौरन खड़े हुए रक्षा मंत्री, उन्होंने कहा कि कोई अग्निवीर हो या नहीं हो, उसके ऊपर अगर वो बैटलफील्ड में या ऑन ड्यूटी उसकी डेथ होती है, शहीद होता है, तो एक करोड़ रुपया दिया जाएगा इमीडिएटली। फिर ये कहा कि ये प्रधानमंत्री मोदी का आइडिया था, अग्निवीर प्रधानमंत्री मोदी का आइडिया था। रक्षा मंत्री खड़े हुए बोले कि तो बिल्कुल गलत बात। गलत इसलिए है क्योंकि कई सारी कमिटीज और ये आइडिया आर्मी के तरफ से ही आया था। तो जो लगातार इन्होंने झूठ बातें कही, तो जिसको वो सब्सटैंशिएट नहीं कर पाएंगे, जिस पे जिस पे ऑब्जेक्शन उठा है, तो उनको कहा गया है कि भाई आप सब्सटैंशिएट कीजिए सारी चीजों को, और अगर वो नहीं कर पाएंगे और जो नहीं कर पाएंगे तो फिर क्या होगा, ये भाषण जो है वो एक्सपंज कर दिया जाएगा, वो वहां से हटा दिया जाएगा। अब इसमें एक बात और समझिए, उन्होंने खुद ही बता दिया कि हम झूठ बोल रहे हैं। क्यों? जब यहां से ऑब्जेक्शन आया तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि देखिए अग्निवीर पे रक्षा मंत्री की अपनी राय है, वो अपनी राय रखे, मेरी अपनी राय है। अरे भाई एक करोड़ रुपए मिलेगा, मिलने का प्रावधान है, ये राय तो नहीं इससे चलेगा। प्रधानमंत्री मोदी के दिमाग का आइडिया है या पूरी कमेटी बैठ करके सेना के तरफ से ये सजेशन आया, उसका डिसीजन मेकिंग प्रोसेस ये राय से तो चलेगा नहीं। और जिस तरह की बदतमीजी इन्होंने की, चेयर बिरला साहब को थोड़ा सख्त होना पड़ेगा। ओम बिरला साहब के ऊपर कटाक्ष कर रहे हैं कि आप प्रधानमंत्री से मिले तो झुक गए थे, हमसे नहीं मिले तो भाई आप वैसा बर्ताव करो कि आदमी का सर झुकता है आपके बर्ताव से, आपकी पर्सनालिटी से, आपके कर्म से।
हालांकि स्पीकर ने इस पे जवाब दिया है।
हाँ बिल्कुल जवाब देना ही चाहिए कि भाई संस्कार। और सबसे बड़ी चीज क्या है कि ये जो आप जो सवाल कर रही थी कि शिव जी की तस्वीर, देखिए कुछ कभी-कभी कुछ चीजों का बिल्कुल ही कड़े ढंग से विरोध करना चाहिए।
अभी हिंदुस्तान का इतना भी बुरा दिन नहीं हुआ है कि भगवान शिव क्या है ये कोई एक क्रिप्टो क्रिश्चियन समझाए। इतना भी बुरा दिन नहीं है हिंदुओं की देश में कि एक क्रिश्चियन मां का पैदा हुआ लड़का वो समझा रहा हो जिसे खुद आहुति देने नहीं आता, गंगा पूजा करने नहीं आता, किस तरीके से यज्ञ में बैठा जाता है वो उसको पता नहीं हो, किस तरीके से शिवलिंग के ऊपर चीजों को समर्पित किया जाता है, जिसको ये भी जानकारी नहीं हो वो भोलेनाथ के बारे में ज्ञान देगा। इतने भी बुरे दिन नहीं आए।
आज तक तो 10 जनपद से कभी शिव जी की तस्वीर बाहर नहीं आई।
भाई तस्वीर आती है ना, अंदर किचन का फोटो आया था तो पीछे जीसस मेरी जो है वो नजर आ रही थी, है मदर मेरी और जीसस की तस्वीर पीछे नजर आ रही थी। ये तमाशा करते हैं ये लोग। मैं बोलना नहीं चाहता, कोई पूछे गांधी परिवार से कि बीफ खाते हो या नहीं खाते हो, तमाशा में लगाए हुए ये लोग। आपको मन करता है गालियां देना हिंदुत्व को तो आप गालियां देना शुरू कर दो। ये पूरा एजेंडा यही था कि हिंदुत्व को हमने हरा दिया।
जी, जी।
हिंदू, और ये तो मैं, मैं बार-बार कहता हूं, ये तो अभी विपक्ष में है तब ये हाल है। मैं फिर कह रहा हूं, अगर इस तरह के लोग जो मुस्लिम वोट के लिए सड़क पे कपड़े उतार करके नाचने तक में वो झिझकेंगे नहीं, इस तरह के लोगों के हाथ में जिस दिन सरकार आएगी, अयोध्या के अंदर बुलडोजर चलेगा मंदिर के ऊपर। तो जो लोग हम राजपूत हैं तो हम ब्राह्मण हैं, हैं कर लो, गालियां खाओ बैठ के आप। ये तो हाल है जब विपक्ष में ये लोग, जब विपक्ष में है, मिल गया खटाखट खटाखट, चुल्लू और पानी में डूब मरो। क्या समाज बना डाला है। एक दिल्ली के अंदर में एक आता है, सौ दो सौ बिजली फ्री, यूनिट फ्री, बिक जाते हैं सारे लोग। तो जिस समाज में तो चाणक्य कह के गए कि जिस समाज के लोग, जहां की जनता लोभी होगी तो वहां पे राज करने वाला जो है वो बाहरी विदेशी ताकत ही होगा, बाहर से लोग भी लूट करके आएंगे, यहाँ पे साम्राज्य बनाएंगे और यहाँ के हुए तो बड़े मक्कार किस्म के लोग होंगे। तो ये तो अभी तक सत्य चल रहा है। तो आप देखिए कि Rahul Gandhi ने, अच्छा ये जो कहानी पोस्टर वाली बात मैं भूल गया था अचानक से, भाई अचानक से ज्ञान चक्षु तो खुला नहीं है इसका। ये आप अगर देखेंगे तो ये बात Rahul Gandhi ने जनवरी फरवरी में 2023 में मतलब डेढ़ साल पहले ये किसी टीचर से मिला था, संस्कृत के विद्वान से, कांग्रेसी संस्कृत विद्वान से, तो उसने वो सब सारी ज्ञान जो उसको दिया था वही रिपीट आज इन्होंने किया है। क्या रिपीट किया है कि भाई ये जो है, ये जो इस तरह का अभय मुद्रा, तो अभय मुद्रा में वो बता रहे कि सब में अभय मुद्रा है, इस्लाम को भी लपेट लिया। अब कहां है वो कट्टरपंथी सर तन से जुदा करने वाले लोग? वो एक्सप्लेन करें भाई कि इस्लाम में अभय मुद्रा कहां है, कैसे है। ये गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी के लोग वो बताएं कि गुरु नानक का भी वही है जो बुद्ध का है या भगवान शिव का है, सब एक ही है, ये भी बताएं, क्योंकि Rahul Gandhi तो यही समझा रहे हैं, यही ज्ञान दे रहे हैं। लेकिन ये अभय मुद्रा तो वो बता रहे थे, लेकिन मोदी से डर भी लग रहा था इनको। मोदी थ्रू आउट पूरे लेक्चर में वो मोदी की तरफ देख भी नहीं पाए। BJP वाले बोले भी पीठ क्यों दिखा रहे हो, वो स्पीकर उधर, मोदी साहब उधर और Rahul Gandhi की नजरें इधर, कि गलती से वो नजर जो है मिले ना, उससे कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा। तो ये देखिए परफॉर्मेंस देने आए थे,
फेल हो गए,
फेल हो गए। ये अपने आप को एक क्रेडिबल लीडर बनाने आए थे। अरे भाई ये मौका था, आप प्रधानमंत्री मोदी की योजनाओं के ऊपर आप बरस पड़ते हैं, इकोनॉमी की बात करते हैं। भाई आज एम्प्लॉयमेंट नजर नहीं आया, आज अनएम्प्लॉयमेंट, जीडीपी, देश की इकोनॉमी खत्म हो गई है, उस पर कोई बातचीत नहीं होगी। तीन दिन से आपने पार्लियामेंट चलने नहीं दिया कि भाई ये नीट एग्जाम, नीट एग्जाम। भाई आज मौका था, कम से कम पंद्रह मिनट बोलते, चार सेंटेंस में निपटा दिया।
सुबह तो कह रहे थे कि एक दिन पूरी चर्चा कर
एक दिन पूरी चर्चा आपने चार सेंटेंस में खत्म कर दिया, मतलब वो प्रायोरिटी आपकी नहीं थी। आज जो है प्रायोरिटी कुछ और था। तो ये मुझे लगता है कि Rahul Gandhi के हाथ से एक अच्छा मौका उन्होंने गंवाया है। उन्होंने उन्हीं लोगों को खुश करने की कोशिश की जो हिंदू धर्म को गाली देना चाहते हैं, हिंदुत्व को खराब बताना चाहते हैं, जो ये साबित करना चाहते हैं कि इस देश में जो है हिंदुइज्म सब सारी बीमारियों की जड़ वो हिंदुत्व है, हिंदुइज्म है, भगवान राम में कोई दम नहीं है और ये कट्टरपंथी हैं। और जैसा कि उसने Rahul Gandhi ने जो विकीलीक्स ने खुलासा किया था कि अमेरिकन एम्बेसडर को जाकर के कहा था कि हमारी चिंता इस्लामिक जिहाद नहीं है, जिहादी लोग नहीं है, उससे ज़्यादा खतरनाक हिंदुस्तान में जो है वो हिंदू आतंकवादी हैं। तो ये तो कोई नई बात उन्होंने नहीं कही, कोई नई बात कहती तो हम लोग भी तारीफ करते, कोई सार गर्भित भाषण दिया होता तो हम लोग भी तारीफ करते, लेकिन ये तो नौटंकी और बहुत ही छिछला किस्म का भाषण दे करके इन्होंने अपना एक बहुत ही उसको कहते हैं गोल्डन अपॉर्चुनिटी को इन्होंने बर्बाद किया।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो आज लोकसभा में हिंदू धर्म पर महासंग्राम हुआ। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर बोलने के लिए खड़े हुए Rahul Gandhi ने आज भगवान शिव, गुरु नानक, ईसा मसीह की तस्वीरें लहराई और इसी क्रम में हिंदुओं को हिंसा करने वाला बता दिया। इसी के साथ Rahul Gandhi ने कई गंभीर मुद्दों पर झूठ बोले, BJP पर गलत आरोप लगाया, जिस पर गृह मंत्री अमित शाह ने आक्रोशित होते हुए उनसे माफी मांगने की मांग की। Rahul Gandhi के बयानों की जांच की भी मांग की गई है। अब कल शाम चार बजे PM Modi संसद से दहाड़ेंगे, विपक्ष को चुन चुनकर जवाब देंगे। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।